अध्याय चाट मसीख के उस वेद का वरन कर सकें कि जिसके कारण मैं गैद में हूँ और उसे ऐसा प्रगट करूँ जैसा मुझे करना उचित है अब सरको बहु मुल्य समझ कर बाहर वालों के साथ बुद्धि मानी से वभार करो तुम्हारा वचन सदा अनुक्रा सहित और सलो ना हो कि तुम्हे हर मनुश को उचित रीट से उतर देना आ जाए प्रिय भाई और विश्वास योग सेवक तो कि कुछ जो प्रग में मेरा सहकर्मी है मेरी सब बातें तुम्हें बता देगा उसे मैंने इसलिए तुम्हारे पास बेजा है कि तुम्हे हमारी दशा मालूम हो जाए और वह तुम्हारे हिर्देयों को शान्ति दे उसके साथ मैंने उने से मुस को भी भेजा है जो विश्वास योग और प्रिय भाई और तुम ही में से है ये तुम्हें यहां की सारी बातें बता देंगे अरिस्तर खुस जो मेरे साथ कैदी है और परकुस जो परनवास का भाई लगता है जिसके विश्व में तुमने आग्या पाई थी कि यदि वह तुम्हारे पास आए तो उससे अच्छे तरह वहार करना और ये शु जो युस्तुस कहलाता है तुम्हे नमसकार कहते है खतना की वह लोगों में से केवल ये ही परमेश्व के राजी के लिए मेरी सहकर्मी और मेरी शांती का कारण रहे है इप प्रास जो तुम में से है और मसे ये शु का दास है तुम्हे नमसकार कहता है और सदा तुमारे लिए प्रार्थनाओं में प्रयप्न करता है ताकि तुम सिद्ध होकर पूर्ण विश्वास के साथ परमेश्वर की इच्छापद इस्थिर रहो मैं उसका गवा हूँ कि वह तुम्हारे लिए और लोदीकिया और हेरा पुलिस वालों के लिए बड़ा परिश्म करता रहता है प्रियवेद दिलू का और देमास का तुम्हें नमस्कार लोदीकिया के बाईयों को और नुमफाज और उनके घर की कलीसिया को नमस्कार कहना जब यह पत्र तुमारे यहां पढ़ लिया जाए तो ऐसा करना कि लोदीकिया की कलीसिया में भी पढ़ा जाए और वापत्र जो लोदीकिया से आए उसे तुम भी पढ़ना और अर्खेपुस से कहना कि जो सिवा प्रभु में तुझे सौपी गई है उसे साधानी के साथ पूरी करना मुझपौल उसका अपनी हाथ से लिखा हुआ नमस्कार मेरी जंजीरों को समरन रखना तुम पर अनुक्रा होता रहे आमीन